Hello friends, competition community के वीकली current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं पिछले वीक में साइंस टेक और Environment से रिलेटेड उन सभी बिंदुओं को जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी यूजफुल है। पिछले वीक में हमने 12 मार्च तक का ऑलरेडी कवर कर लिया था, उसके आगे हम 13 से लेके 20 मार्च तक के सभी इवेंट्स को कवर करेंगे जो साइंस टेक और Environment से रिलेटेड होगा। और हमारा अप्रोच जो रहेगा डायनेमिक प्लस स्टैटिक रहेगा, ताकि एग्जाम में आप ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच के साथ जा सके और आप एग्जाम में बेहतर स्कोर कर पाएँ। ठीक है, इस सेशन को स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है। Competition Community का अप्रैल मंथ का मंथली मैगजीन ऑलरेडी रिलीज की जा चुकी है। छत्तीसगढ़ के सभी प्रमुख शहरों की सभी प्रमुख किताब घरों में ऑलरेडी ये उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण सूचना कि जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स लगातार पीडीएफ की डिमांड कर रहे हैं, तो जितने भी current affairs के सेशन वीक वाइज जो हैं रिलीज किए जा रहे हैं, इन सभी इंपॉर्टेंट current affairs का सभी इंपॉर्टेंट क्रक्स इस मैगजीन में ऑलरेडी मेंशन किया गया है। तो आपको बिल्कुल वरी नहीं करना कि कोई कंटेंट मिस हो गया है। सभी इंपॉर्टेंट क्रक्स इस मैगजीन में उपलब्ध है, आप इसका फायदा जरूर उठाएं। ठीक है, एक और बड़ी सूचना, ऐसे स्टूडेंट जो Durg भिलाई या उसके आसपास क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, तो Durg में Competition Community का एक मेगा सेमिनार 27 मार्च को कंडक्ट किया जा रहा है होटल एवलॉन में। 27 मार्च को 2 बजे से ये प्रोग्राम स्टार्ट होगा, सेमिनार जो 5 बजे तक चलेगा। तो इन सभी स्टूडेंट जो Durg भिलाई रीजन से बिलोंग करते हैं जरूर इसका फायदा उठाएं। Competition Community की नई बैच स्टार्ट हो रही है 5 अप्रैल से। 5 अप्रैल से दो बैच स्टार्ट हो रही है, एक होगा Pre plus Mains और दूसरा होगा मेंस लॉन्ग टर्म। ये दोनों बैच ऑलरेडी जो है एक फ्रेश अप्रोच के साथ 5 अप्रैल से स्टार्ट होने वाली है। तो याद रखें ये डेट इंपॉर्टेंट है और 27 मार्च को सेमिनार जरूर अटेंड करें अगर आप इस रीजन से बिलोंग करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, जिसमें कि सबसे पहले देखते हैं कि क्या है पहला। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पॉइंट को आज के सेशन का, international maths day. International maths day अभी हम 13 से लेकर 20 मार्च तक के current affairs कवर कर रहे हैं, तो 14 मार्च एक डेट है जिस दिन को इंटरनेशनल मैथ्स डे के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है। किनकी याद में? Sir Srinivasa Ramanujan, the man who knew infinity. इनके बारे में कहा जाता है ये बहुत ही बहुत ही प्रतिभावान थे। इनका जो कंट्रीब्यूशन है गणितीय विश्लेषण, नंबर थ्योरी, अपरिमित श्रृंखला यानी इनफाइनाइट सीरीज, क्रमागत भिन्नों यानी कंटिन्यूड फ्रैक्शंस के बारे में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। और याद रखेंगे ये इंटरनेशनल मैथ्स डे है। अगर हम इंडियन कंटेक्स्ट में देखें तो भारत में 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट किया जाता है सर श्रीनिवास रामानुजन की याद में, उनकी जयंती के तौर पे। ठीक है, याद रखेंगे इंटरनेशनल और नेशनल अलग-अलग डे है। 14 मार्च को क्या है आपका इंटरनेशनल है, 22 दिसंबर को नेशनल मैथ्स डे है। ये बातें आपको याद रखनी है। आगे देखते हैं हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, आप देख रहे हैं कि प्रोजेक्ट डॉल्फिन, प्रोजेक्ट डॉल्फिन इसी 13 से लेकर 20 मार्च के बीच में फिर से न्यूज में रहा है। प्रोजेक्ट डॉल्फिन प्रोजेक्ट टाइगर के तौर पे, प्रोजेक्ट टाइगर जैसे स्टार्ट किया गया था, किसके लिए? टाइगर के नंबर या टाइगर के कंजर्वेशन को, आ, लाइक बढ़ाने के लिए। तो टाइगर कंजर्वेशन जैसे स्टार्ट हुआ था तो प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट हुआ था कब? फॉर, आ, जो है ये हुआ था अप्रैल, अप्रैल 1973 में, ठीक है। और यहाँ पे प्रोजेक्ट डॉल्फिन है ये स्टार्ट हुआ था, याद रखेंगे 2020 में। पर कितना, कौन सा डेट? 15 अगस्त 2020 को ये स्टार्ट हुआ था प्रोजेक्ट डॉल्फिन। प्रोजेक्ट डॉल्फिन, ये डॉल्फिन क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए? जैसे कि हम देखते हैं कि इंडियन कॉन्टेक्स्ट में जो डिफरेंट डिफरेंट सिंबल हैं, प्रतीक हैं, तो भारत के संदर्भ में अगर देखा जाए नेशनल एक्वेटिक एनिमल, राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? वो है गैंगेटिक डॉल्फिन। गैंगेटिक डॉल्फिन जो है ये क्या है आपका राष्ट्रीय जलीय जीव है, नेशनल एक्वेटिक एनिमल्स है। तो इसके, अ, कंजर्वेशन की बात की जा रही है। ये प्रोजेक्ट जो है स्टार्ट हुआ था 15 अगस्त 2020 को, और ये प्रोजेक्ट टाइगर जैसे, अ, जिस तौर पे स्टार्ट किया गया था उसी अप्रोच के साथ ये स्टार्ट किया गया ताकि इसका कंजर्वेशन किया जा सके। तो गंगा डॉल्फिन जो क्या है एक नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हमको आज समझनी है जो आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले याद रखें कि ये गंगा रिवर में मिलता है और गंगा के आसपास जो है गंगा देखते हैं जितनी जिस तरह से भी फ्लो के जाती है बहती है उन सभी रीजन्स में ये मिल जाएगा। और यहाँ पे याद रखते हैं ये इंडिकेटर स्पीसीज है। इंडिकेटर स्पीसीज संकेतक प्रजाति है जो बताता है कि किसी क्षेत्र में पर्यावरणीय परिस्थितियां एक, जो है Environmental जो है वहाँ पे ओवरऑल जो है परिस्थितियां किस प्रकार हैं, तो वो उसको जो है रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि यहाँ पे गंगेटिक डॉल्फिन के बारे में ये नदी पारिस्थितिक तंत्र यानी कि रिवर इकोसिस्टम को क्या है ये रिप्रेजेंट करता है और एक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है, ठीक है। गंगा डॉल्फिन जो होता है जो फूड चेन बनता है, फूड चेन का अगर देखते हैं तो सबसे ये टॉप कंज्यूमर है, ठीक है। टॉप कंज्यूमर के बारे में याद रखेंगे, टॉप कंज्यूमर को कोई नहीं खाता और टॉप कंज्यूमर जो है इस इकोसिस्टम को बैलेंस करने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि जैसे कि एक है यहाँ पे ये प्रोड्यूसर है जिसमें प्लांट होते हैं, फिर प्राइमरी कंज्यूमर है, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर है, फिर टर्सरी कंज्यूमर हो सकता है, फोर्थ हो तो क्वाटरनरी कंज्यूमर को हम टॉप कंज्यूमर कह सकते हैं, या अगर क्वाटरनरी ना हो तो थर्ड को हम टॉप कंज्यूमर कह सकते हैं। तो टॉप कंज्यूमर है ये डॉल्फिन, याद रखें। अगर ये टॉप कंज्यूमर ना हो तो क्या है, सेकेंडरी प्राइमरी के नंबर्स बढ़ जाएंगे और यहाँ पे इकोसिस्टम इम्बैलेंस हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अब दूसरी महत्वपूर्ण बात याद रखें, जब एक स्पीसीज का कंजर्वेशन करते हैं तो उसके कारण जो है दूसरे स्पीसीज का भी कंजर्वेशन हो जाता है। जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर में हम टाइगर का कंजर्वेशन करते हैं तो टाइगर वाला वो क्षेत्र को हम पूरी तरह से प्रोटेक्टेड करते हैं, तो जब वो प्रोटेक्शन होता है तो वहां के दूसरे फ्लोरा फौना का भी क्या है, जंतु वनस्पति का भी संरक्षण हो जाता है। क्योंकि टाइगर अपने आप में क्या कहते हैं, उसे एक अम्ब्रेला स्पीसीज कहते हैं, जिसके कारण बाकी लोगों का भी प्रोटेक्शन हो जाता है। तो टाइगर के कंटेक्स्ट में बहुत सारे ऐसे फायदेमंद चीज़ें हमको देखने को मिली थी, उसी को आगे हम फॉलो करते हुए दूसरे दूसरे भी हम इस प्रकार की कंजर्वेशन स्कीम जो है स्टार्ट किए, तो उन्हीं में से एक प्रोजेक्ट डॉल्फिन भी है, तो याद रखेंगे। अब एक और इंटरनेशनल लेवल पे जो है सर राइनो का कंजर्वेशन किया गया था, तो वहाँ पे उसके कारण जो है राइनो कंजर्वेशन ये इंटरनेशनल लेवल का है, 1987 में स्टार्ट किया गया था। उसके कारण जो है सैल्मन फिश का जो है वो भी एक इंडिकेटर स्पीसीज है, उसका भी वहाँ पे कंजर्वेशन हो गया था, ये चीज़ याद रखेंगे। इस टॉपिक में डॉल्फिन के बारे में बहुत सारी बातें और जानना आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। तो यहाँ पे देखते हैं क्या है इसका वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम क्या है, प्लेटिनिस्टा गैंगेटिका, ठीक है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? भारत के, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, जय गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना, कर्णफुली और सांगू नदी सिस्टम में ये मिलता है। खासकर याद रखेंगे कि गंगा में ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है। इस आप देखते हैं डॉल्फिन जो फिश है वो केवल मीठा या ताज़ा पानी में ही ये रह सकता है, याद रखेंगे। और एक बड़ा ही सरप्राइजिंग चीज़ याद रखेंगे कि यह दृष्टिहीन होती है, ये क्या होती है, ब्लाइंड होती है। अब ब्लाइंड होती है तो आप सोच रहे होंगे कि ये अपना हंटिंग कैसे करता है, शिकार कैसे करता है। तो इसमें क्या होती है, अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासोनिक जो है साउंड ये प्रोड्यूस करता है, तो सीधा टारगेट से वो टकराता है और फिर वापस उसके कानों तक आती है। तो इसके कारण जो है वो समझ लेता है कि इमेज बना लेता है दिमाग में और सीधा उसका जो है हंटिंग या शिकार कर लेता है सीधा सीधा। तो याद रखेंगे। और उसे क्या कहते हैं, सुसु कहते हैं, ठीक है, जो उसको देखने में सक्षम बनाती है। एक्चुअल में आंख होते ही नहीं है। ये क्या होता है, अल्ट्रासोनिक जो है साउंड के कारण जो है वो रिफ्लेक्ट होके आती है, तो उसका, उसकी मदद से ये क्या करती है, ओवरऑल ये हंटिंग करती है। अगर इसकी बात करते हैं, इसकी जो पॉपुलेशन की बात करते हैं तो ग्लोबल सिनेरियो में देखेंगे तो 4000 है, बट हमने कहा कि ओवरऑल जो पॉपुलेशन में उसमें सबसे ज़्यादा इंडियन पेनिनसुला या ओवरऑल इंडियन रीजन में मिलता है, तो 80% जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप में मिलती है। याद रखेंगे नदी पारिस्थितिक तंत्र का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और ट्रस्टेड जो है ये इंडिकेटर है। इसको बहुत सारे ऐसे नुकसान भी इसमें खतरे भी हैं, इनके थ्रेटन पार्ट हैं, जिसमें कि हम देख रहे हैं कि अगर यहाँ पे हंटिंग की जा रही है, पोल्यूशन के कारण जो है उनका नेचुरल हैबिटाट जो है प्रभावित हो रहा है, और जैसे डैम्स वगैरह बनते हैं या जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बनते हैं, जैसे कि हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट होता है, तो उन सभी में क्या होता है कि इस प्रकार की जो स्पीसीज़ को क्या है प्रॉब्लम्स होती है। याद रखेंगे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बायोडाइवर्सिटी का सबसे ज़्यादा लॉस किस में होता है? तो जब भी आप देखेंगे नेचुरल हैबिटाट, उनका प्राकृतिक आवास को जब भी हम नुकसान पहुंचाएंगे तो बायोडाइवर्सिटी थ्रेटन का सबसे बिगेस्ट पार्ट होता है। इतनी बातें आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम कुछ और बातों को लेकर, जिसमें कि हम देखते हैं कि इसका कंजर्वेशन के लिए क्या-क्या प्रोग्राम किए जा रहे हैं। क्योंकि ये नेशनल एक्वेटिक एनिमल है तो याद रखेंगे ये सभी पॉइंट्स आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। भारतीय वन्यजीव संरक्षण है ना, wild life act, wild life act, अ, जो है, अ, एक्ट के थ्रू क्या 1970 थ्रू के थ्रू ये शेड्यूल 1 में ऑलरेडी लिस्टेड है। और IUCN international conservation of nature के रेड डेटा लिस्ट में इंक्लूडेड है। और यहाँ पे ये क्या है, कौन से, अ, श्रेणी में है, इंडेंजर्ड सीरीज में है, ठीक है, संकटग्रस्त श्रेणी में है। वन्य जीवों और वनस्पतियों की लुप्त प्राय प्रजातियों के इंटरनेशनल व्यापार पर अभिसमय यानी सीटेस, सीटेस के बारे में हमने प्रीवियस सेशन में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा था। तो सीटेस के कौन से परिशिष्ट 1 में है, अपेंडिक्स 1 में ऑलरेडी लिस्टेड है। सिमिलरली सीएमएस के अपेंडिक्स 2 में ये लिस्टेड है, याद रखेंगे, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है, इसको हम दोबारा डिस्कस नहीं कर रहे हैं, तो याद रखेंगे ये 1972 के शेड्यूल 1 में इंडेंजर्ड स्पीसीज है, सीटेस के फर्स्ट अपेंडिक्स में है और सीएमएस के सेकंड अपेंडिक्स में है, याद रखेंगे आप। और क्या कौन सा ऐसा कंजर्वेशन के लिए कुछ प्रयास किए जा रहे हैं, तो याद रखेंगे राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र एनडीआरसी, एनडीआरसी जो है यहाँ पे याद रखेंगे कहाँ पे, अ, प-, जो है इस्टेब्लिश किया जा रहा है, पटना यूनिवर्सिटी में, जो रिसर्च का, रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। गंगेटिक डॉल्फिन या राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र, इसे एनडीआरसी कहेंगे, ठीक है। डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ पे आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है, बिहार के भागलपुर जिला में आ, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य की स्थापना की गई है ऑलरेडी, ठीक है। एवरी ईयर हम फिफ्थ अक्टूबर को क्या है, आ, जो है डॉल्फिन डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। ये स्टार्ट किया गया था राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के द्वारा, ठीक है, याद रखेंगे। संरक्षण योजना गंगा डॉल्फिन संरक्षण कार्य योजना 2010 से लेकर 2020 तक ये चली है, ठीक है। ये सभी पॉइंट्स आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, अलग से आप बार-बार रट्टा मारते रहते हैं, ये सिंपल सा करंट के साथ साथ स्टैटिक नेचर के को कवर करते हुए हम इसे आगे बढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ताकि आपको एक एग्जाम में बेहतर से बेहतर स्कोर आप कर पाएं। इसके बाद हम देखते हैं सिलिप्सोमोपोडी बाइडेनी, ठीक है। ये बाइडेन, जो बाइडेन को समर्पित करते हुए एक ऑक्टोपस मिला। ये ऑक्टोपस को क्या है, बाइडेन, जो बाइडेन के यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन के नाम पर समर्पित करते हुए नाम दिया गया है, याद रखेंगे। ये क्या है, ट्रॉपिकल गल्फ एरिया में गर्म पानी में ये मौजूद था। अब यहाँ पे हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं, इसे समझिए कि ऑक्टोपस क्या है, इस प्लेनेट का जितने भी इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, जितने भी इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, इनवर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट समझते हैं, जिसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उसे वर्टिब्रेट्स कहते हैं, जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती वो इनवर्टिब्रेट्स कहलाता है, ठीक है।
रीढ़ की हड्डी, वर्टिब्रल कॉलम याद रखेंगे। तो यहाँ पे जो पुअर टाइप का वर्टिब्रल कॉलम होता है उसको नोटोकॉर्ड भी कह देते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। तो ये जो यहाँ पे ऑक्टोपस देख रहे हैं, जनरली इसके आठ आर्म्स होते हैं, ऑक्टोपस के आठ आर्म्स होते हैं, लेकिन एक ऐसा फॉसिल मिला है जिसमें टेन आर्म्स हैं, दस आर्म्स हैं, भुजाएं दस हैं। और यहाँ पे खास बात याद रखेंगे कि जितने भी इनवर्टिब्रेट्स में सबसे जो इंटेलिजेंट, सबसे बुद्धिमान टाइप का जो एनिमल है ये ऑक्टोपस है, ठीक है, सबसे बुद्धिमान जीव है, याद रखेंगे जितने भी इनवर्टिब्रेट्स में। ऑक्टोपस एक ऐसा समुद्री जीव है जिसमें आठ भुजाएं होती हैं और जो है बल्बनुमा एक सिर होता है। इसमें जो है थ्री चैम्बर हार्ट होता है, इसका ब्लड जो है ब्लू होता है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इनवर्टिब्रेट्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है ये, ठीक है। अब याद रखेंगे ये जो मिला है ये टेन आर्म्स है, इन जनरली आठ होता है, तो ये क्या दिखाता है, इवोल्यूशन ऑफ लाइफ को दिखाता है, पृथ्वी पर जीवन के इतिहास को दिखाता है। जैसे डायनासोर्स थे, डायनासोर्स में भी हर्बीवोर्स का जो है और कार्निवोर्स थे, तो वैसे ही यहाँ पे उसमें थोड़े समय बाद जो है उनका इवोल्यूशन या वो एक्सटिंक्ट होते गए। तो वैसे ही इसमें दिखाया जा रहा है कि इसके पहले दस आर्म्स हुआ थे, हुआ करते थे, दो आर्म्स जो एक्सटिंक्ट हो गया, विलुप्त हो गया, और अब आठ आठ आर्म्स मिलते हैं। तो अभी के ऑक्टोपस में क्या है, आठ आर्म्स मिलते हैं। तो याद रखेंगे क्यों इंपॉर्टेंट है, दो पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। पहला, जो बाइडन का नाम इसमें जुड़ गया है। दूसरा पॉइंट है ये क्या है, एक ऐसा इवोल्यूशन ऑफ लाइफ को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और याद रखेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट, ऑक्टोपस को ऑलरेडी cgpsc में प्रीवियस चार पांच साल पहले ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, याद रखेंगे। इसके बाद आगे देखते हैं हम, आगे देखते हैं हम युविका। युविका जो है इसरो के द्वारा एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें कि क्लास एट और नाइन्थ वाले जैसे सभी स्टूडेंट्स को क्या टारगेट किया जाता है कि आप इंटरनेशनल लेवल पर या फिर कहें तो स्पेस सेक्टर पे आप सीधा-सीधा रिसर्च को आगे बढ़ाएं। तो एक यंग जनरेशन को आ, कहना चाहिए, आ, कहना चाहिए उसको ट्रेन किया जा रहा है। तो ये जो युविका है, युविका जो है अभी अनाउंस किया गया है, डेट एक्चुअल में होने वाला है सोलह से लेकर अट्ठाईस मई के बीच में, लेकिन ये अभी जो डेट है इसी वीक में अनाउंस किया गया है, युविका दो हज़ार बाईस, ठीक है, एक युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम कहते हैं उसका नाम है, जो किसके द्वारा, इसरो के द्वारा प्रायोजित है। इसरो का जो है फाउंडेशन कौन सी ईयर में हुआ था, इसका स्टैटिक पार्ट, इसका स्टैटिक पार्ट जो देखते हैं पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को क्या है, इसरो का फाउंडेशन रखा गया था, ठीक है। इसरो के फाउंड चेयरमैन अभी प्रेजेंट में कौन है, एस सोमनाथ। इसको भी हमने प्रीवियस सेशन में कवर किया था, क्या, एस सोमनाथ, ठीक है, ये पॉइंट याद रखेंगे। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बेंगलुरु, बेंगलुरु में है इसका हेडक्वार्टर, ठीक है। और क्या समझना है इसमें कि इसमें जो है स्पेस डिपार्टमेंट के द्वारा इसमें क्या है, फाइनेंस किया जा रहा है। और ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऐसे सभी स्टूडेंट्स के लिए जो क्लास एट या नाइन्थ से बिलोंग करते हुए एक जनर-, यंग जनरेशन को स्पेस सेक्टर में आगे बढ़ाने के लिए ये युविका प्रोग्राम एवरी ईयर जो है इसे क्या है किया जाता है, ठीक है। इस बात को आपको समझना है। आगे बातें समझते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट कंटेंट है ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, नेशनल वैक्सीनेशन डे, ठीक है। नेशनल वैक्सीनेशन डे देखिए एवरी ईयर हम 16 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं। भारत में वैक्सीनेशन कौन से ईयर से स्टार्ट हुआ था आपको पूछा जाए तो 1985 से स्टार्ट हुआ था। ऑपरेशन इंद्रधनुष के बारे में आप जानते होंगे, वो भी क्या है, वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट Program है। हम वन बाय वन सभी पॉइंट्स को समझते हैं। तो इस साल का जो है 16 मार्च को नेशनल वैक्सीनेशन डे था, उसका थीम क्या था? Vaccination work for all. Vaccination क्या होता है, जब हम वैक्सीन लेते हैं तो हमारे बॉडी में एंटीबॉडी बनती है, एंटीबॉडी बनती है तो रेजिस्टेंस क्रिएट होता है, बाहर से कोई भी चीज़ें अटैक होती है तो रेजिस्टेंस होता है, तो रजिस्टिविटी के कारण जो है वो डिसीज हमको नहीं होता और हमको प्रोटेक्शन मिल जाता है। जैसे कि अभी आपने कोविड के टाइम में आपने अलग-अलग वैक्सीन ले रखी है डिफरेंट अलग-अलग कंपनीज के, तो ये वैक्सीन जो है बॉडी में जब इंजेक्ट होती है जाती है तो उसके बाद एंटीबॉडी क्रिएट करती है, जो बाहरी जो भी एक्सटर्नल एजेंट होता है उसको क्या करती है, उसको प्रोहिबिटेट करती है, रोकती है। ठीक है, ये बातें सभी को क्लियर हो गई। तो अब देखते हैं कि ये जो, अ, भारत में वैक्सीनेशन का है, दो बड़े-बड़े फैक्ट यहाँ पे समझना है। वो पहला बड़ा फैक्ट है, याद रखेंगे, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस भारत सरकार के पल्स पोलियो Program के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ठीक है, ये इसी डेट से स्टार्ट हुआ था। और याद रखेंगे भारत जो है वर्ष 2014 में पूरी तरह से 100% पोलियो फ्री नेशन बन गया। ठीक है, तो दो बड़े-बड़े फैक्ट ये चीजें याद रखेंगे। पल्स पोलियो Program के तहत ये स्टार्ट किया गया था वैक्सीनेशन डे, उसके बाद 2014 को Bharat 100% polio free nation declare हो चुका है, डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर कर रखा है। अब एक तीसरा बड़ा पॉइंट है, याद रखेंगे, ऑपरेशन इंद्रधनुष या इंद्रधनुष, अ, जो है ये जो ऑपरेशन क्या है, बेसिकली 8 इंपॉर्टेंट डिसीज को क्या है टारगेट करते हुए हम वैक्सीनेशन Program चला रहे हैं, तो उसे क्या कहते हैं, इंद्रधनुष कहते हैं। तो इंद्रधनुष में बेसिकली कलर 7 होते हैं, लेकिन एक बाद में जुड़ गया इसलिए वहां पे देखते हैं 8 अब होता है इसमें। तो कौन-कौन से डिसीज हैं आपको एग्जाम में पूछा जा चुका है। पहला है डिप्थीरिया, दूसरा है काली खांसी या वूपिंग कफ, तीसरा है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी, ठीक है, एच आई बी है, वी नहीं है, H I B, haemophili-, haemophilus influenza type B, जिस, जो इसमें क्या-क्या शामिल होते हैं, निमोनिया और मेनिंजाइटिस वाले लक्षण शामिल होते हैं। तो 1, 2 और ये कंप्लीटली 3, ठीक है। उसके बाद टिटेनस, इसके बाद पोलियो, उसके बाद देखते हैं तपेदिक यानी टीबी, उसके बाद मीजल्स यानी खसरा, उसके बाद देखते हैं हेपेटाइटिस बी। तो कितने हो गए, 3 ऑलरेडी हो गए थे, 4 5 6 7 8। तो ये 8 इंपॉर्टेंट डिसीज को इंद्रधनुष, ऑपरेशन इंद्रधनुष के द्वारा क्या है कवर किया जा रहा है ताकि वैक्सीनेशन जो है ज़्यादा बेहतर से बेहतर हो सके छोटे बच्चों को, और टारगेट किया जाता है ताकि शुरुआत से ही वो वैक्सीनेटेड हो जाए और किसी प्रकार का कोई डिसीज ना हो सके। ये बात है सभी क्लियर हो गई। आगे देखते हैं हम कि पावर फाउंडेशन, पावर फाउंडेशन क्या है। पावर फाउंडेशन का एक ऐसा फाउंडेशन क्रिएट बनाया गया है, एस्टैब्लिश किया गया है, जिसका उद्देश्य क्या है, स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों की ओर यानी renewable renewable source of energy, Akshay ऊर्जा को बढ़ाने के लिए भारत में ये पावर फाउंडेशन का जो है एस्टैब्लिशमेंट किया गया है। ठीक है, इसमें क्या है, ये क्या करेगा, राज्य जितने भी स्टेट गवर्नमेंट हैं और जो दूसरे ऐसे बॉडीज हैं उनको क्या करेगा, रिसर्च डेवलपमेंट में वो मदद करेगा। और भारत में अभी देखते हैं 1636 गीगावाट से अधिक अक्षय अक्षय ऊर्जा रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी की क्षमता जो है निहित है, यानी यहाँ पे अवेलेबल की जा सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कि अगला कि भारत जो है वर्ष 2021 में जब ग्लासगो समिट हुआ था, U N F triple C United Nation Framework Convention on Climate Change, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का क्या है कन्वेंशन, जिसमें कि conference of party six, conference of party six जो है कहाँ, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का 26 मीटिंग हुआ था, कहाँ पे हुआ था, ग्लासगो में हुआ था, जिसमें कि भारत के जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा, prime minister mister Narendra Modi के द्वारा भारत में अक्षय ऊर्जा की क्षमता को आगे बढ़ाने के लिए एक नया फोरकास्ट, एक नया जो है संकल्प लिया था। और ये इस वर्ष जो है cgpsc में पूछा भी जा चुका है कि 2030 तक 500 गीगावाट जो है, यहाँ पे याद रखेंगे 500 गीगावाट तक कल बढ़ाने का हमारा लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, याद रखेंगे कि यहाँ पे ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अक्षय ऊर्जा रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी का जो हमारा फोरकास्ट है, टारगेट यानी लक्ष्य कितना है, 2030 तक 500 गीगावाट है। ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी में कितने मेंबर्स हैं, अभी अभी देखा जाए तो एक सौ संतानवे देश हैं। ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 की मीटिंग है जो 2021 में हुई थी, तो 2022 में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का क्या होगा, 27 मीटिंग होगा। तो ये कहाँ पे होगा, ये होगा इजिप्ट में, इजिप्ट में यानी मिस्र में होगा। कौन सा शहर, शर्म अल शेख, शर्म अल शेख में ये होगा, ये मीटिंग याद रखेंगे। क्लियर हो गया आप सभी को। तो ये इसका स्टैटिक पार्ट है। और याद रखेंगे भारत जो है देश के विद्युत उत्पादन में अक्षय ऊर्जा के स्रोतों के योगदान को 50% से अधिक जो है बढ़ाने का भी संकल्प लिया हुआ है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी को जो है यहाँ पे प्रोजेक्ट किया गया है, उसको हासिल करने के लिए यहाँ पे संकल्प लिया गया है। और जिसके कारण जो है जितने भी फॉसिल फ्यूल्स हैं जैसे कि कोल्स या दूसरे क्रूड ऑयल्स वगैरह हैं, उस पर क्या है हमारी आ, कहना चाहिए डिपेंडेंसी कम होगी। क्लियर हुआ। इसके बाद देखते हैं man portable air defence system. Basically अभी देख रहे हैं रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है, अलग अलग टाइप के इसमें जो है वेपन यूज़ किए जा रहे हैं, जैसे प्रीवियस सेशन में हमने देखा था वैक्यूम बम को। इसके बाद देखेंगे कि और कुछ कुछ चीज़ें आ रही हैं। वैसे एक फास्फोरस बम है जिसमें कि व्हाइट फास्फोरस जो है यूज़ किया जा रहा है। व्हाइट फास्फोरस के बारे में क्या है कि जैसे वो एटमॉस्फेयर के कॉन्टैक्ट में आती है वो ब्लास्ट कर देता है, ठीक है। तो वहाँ पे जैसे कि आप माचिस की तीली में क्या होता है, रेड फास्फोरस होता है, तो उसमें क्या है आप देखते हैं क्या है, सीधा फ्रिक्शन होता है तब उसमें क्या होती है, आप लाइक वो आग जलती है। लेकिन व्हाइट फास्फोरस जैसे ही सीधा सीधा एटमॉस्फेयर के कंटेक्ट में आता है तो सीधा से वो क्या है ब्लास्ट हो जाता है। तो एक्चुअली में ये प्रोहिबिटेड पार्ट है, लेकिन उसको फास्फोरस बम को भी क्या है रशिया के द्वारा यूक्रेन में क्या है यूज़ किया गया है, याद रखेंगे इसे बस, ठीक है। ये पोर्टेबल एयर डिफेंस सिस्टम ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ पॉइंट्स आप समझिए क्योंकि भारत के पास भी ये चीज़ें अवेलेबल हैं, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे शामिल किया है। Man portable air defence system, MANPADS कहते हैं, जो काफ़ी सेंसिटिव है, ठीक है। एक देखो आप कंधे पे रख के किसी भी एरोप्लेन को या किसी भी बड़ी चीज़ों को आप गिरा सकते हो। इसकी विशेषताएं क्या है, कंधे से दाग सकते हैं इसे, फायर एंड फॉरगेट यानी दागो और भूल जाओ पर ये आ, काम करता है, क्योंकि इंफ्रारेड जो भी टारगेट होता है वहां से इंफ्रारेड जो निकलता है उसको कवर करते हुए, उसको लाइक टारगेट करते हुए उसको फॉलो करता है और सीधा हिट करके आता है। तो फायर एंड फॉरगेट मतलब दागो और भूल जाओ, वो अटैक करके ही आएगा, सामने वाले को डिस्ट्रॉय करके ही आएगा, ठीक है। तो ये बातें हैं, याद रखेंगे, है ना। अब उसके बाद देखते क्या है आगे, है ना, अगला जो देखते हैं कि डिफरेंट टाइप के जो और कंटेंट हैं, तो यहाँ पे देखिए कि कार्बन सीमा शुल्क, कार्बन सीमा शुल्क जो है एक बड़ा पॉइंट है। यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन यूनियन जितना भी प्रोडक्ट का इंपोर्ट करेगा वहां पे क्या करेगा, कार्बन सीमा शुल्क देगा, यानी कि यहाँ पे कस्टम ड्यूटी इंपोज करेगा कार्बन वाला, ठीक है। जिसमें कि हम देखते क्या है कि जब भी किसी प्रकार का मैन्युफैक्चरिंग होता है, जैसे स्टील, सीमेंट, फर्टिलाइजर्स, एल्यूमिनियम या दूसरे भी ऐसे जो प्रोडक्ट बनते हैं, तो उसके कारण क्या होता है, सी ओ टू एमिशन होता है, ठीक है। उसके कारण सी ओ टू एमिशन होता है या कार्बन एमिशन होता है कह सकते हैं। तो उसके कारण उस एरिया का क्या है, क्लाइमेट या Environment जो है प्रभावित होगा, तो उसको क्या है, उसको फिर हम नलीफाई करने के लिए हम कंजर्वेशन Program चलाएंगे, अलग-अलग प्रकार के लाइक लॉस बनाएंगे, कोड ऑफ कंडक्ट बनाएंगे। तो क्यों ना हम स्टार्टिंग से ही इस प्रकार का ड्यूटी उसमें इम्पोज कर दें, शुल्क लगा दें, ताकि इसको क्या है थोड़ा सा डीमोरलाइज किया जा सके और Environmental फ्रेंडली किया जा सके, ठीक है। याद रखेंगे ये कार्बन मूल्य निर्धारण जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये यूरोपियन यूनियन के द्वारा लगाया गया है, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि एक पॉइंट आता है कि स्टैटिक पॉइंट है, वो देखते हैं कार्बन फुटप्रिंट। कार्बन फुटप्रिंट क्या होता है याद रखेंगे, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी भी पूछा जा सकता है। कार्बन फुटप्रिंट का मतलब ये होता है कि आप कोई भी प्रोडक्ट यूज करते हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग दुनिया की किसी न किसी कोने में तो हुई होगी। अगर उसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई होगी तो ऊर्जा यानी एनर्जी रिक्वायर्ड हुई होगी। यदि एनर्जी रिक्वायर्ड है तो वो एनर्जी कहाँ से आती है? नेचर से हम लेते हैं। तो नेचर से जब एनर्जी लेते हैं, वो हो सकता है क्या ले सकते हैं, वो कोल हो सकता है, वो पेट्रोलियम हो सकता है, वो किसी भी नेचुरल रिसोर्स से ही हम उसको क्या है, हम उसको दोहन करके या उससे हम एनर्जी प्राप्त करेंगे, तो उसके कारण क्या होगा, नेचर को क्या होगा, डिस्ट्रक्शन होगा, नेचर को क्षति पहुंचेगा। तो कार्बन फुटप्रिंट ज़्यादा बढ़ाना का मतलब समझ रहे हैं कि एनवायरनमेंट को ज़्यादा डैमेज करना, क्योंकि वो दुनिया में कहीं ना कहीं तो बनी होगी। अब ज़्यादा से ज़्यादा आप यूज़ कर रहे हैं प्रोडक्ट, मतलब कार्बन फुटप्रिंट बढ़ा रहे हैं, ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं प्रोडक्ट तो डिमांड बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है तो प्रोडक्ट का जो है वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग बढ़ जाएगा। तो डिमांड और मैन्युफैक्चरिंग जब बढ़ जाता है तो मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगा तो एनवायरनमेंट को आप डैमेज करेंगे। तो याद रखें कि अगर आपको एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना है तो आपको कार्बन फुटप्रिंट कम से कम करना चाहिए, यानी कि ऐसे वस्तुओं का उपयोग करो, मतलब न्यूनतम वस्तु उपभोग, कम से कम वस्तुओं का प्रयोग करो ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो सको, यानी कि कार्बन फुटप्रिंट कम कर सको। ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। कोई भी प्रोडक्ट में आपको चाहिए कि वो मैन्युफैक्चरिंग में एनर्जी तो रिक्वायर्ड पड़ेगी ही, चाहे कुछ खाने का प्रोडक्ट हो, क्लोथ्स हो या कुछ भी हो, ठीक है। अब स्क्रीन में देख रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही बड़ा न्यूज़ है ये, याद रखेंगे। ये है international space station. International space station जो है यहाँ पे याद रखेंगे कि ये जो है इंटरनेशनल लेवल पे द्वारा पांच बड़ी स्पेस एजेंसी कौन-कौन सी है, रशिया, नासा, यूएसए का नासा, रूस का रॉसकॉस्मोस, जापान का जैक्सा, कनाडा का सीएसए और यूरोपीय स्पेस एजेंसी का ईएसए। इन पांचों कंट्री के द्वारा, यानी पांचों कंट्री की स्पेस एजेंसी के साइंटिस्ट के द्वारा स्पेस में करीब 400 किलोमीटर ऊपर, ठीक है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है जहां पे जितने भी एस्ट्रोनॉट हैं वो जाके वहां स्टे कर सकते हैं। और इंटरनेशनल लेवल पे पांचों देश जो हैं उनकी अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको मैनेज करें, क्योंकि इट, इट, uh, लाइक, uh, कहना चाहिए ये सीधा-सीधा क्या करता है, परिक्रमा करता है, ठीक है, परिक्रमा करता है जिसमें कि पृथ्वी के चारों तरफ वो घूमेगा। जैसे कि हम इसे हम नेकेड आई से भी देख सकते हैं, ठीक है। आगे वो सभी पॉइंट्स को कवर कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जो, अ, रूस का जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है ये क्या है, जब रूस, रूस पर इंटरनेशनल लेवल पे यानी खासकर अमेरिका के द्वारा क्या उस पर बहुत सारे ऐसे रिस्ट्रिक्शन लगा दिए गए थे, तो उसके कारण ये जो एक्शन अमेरिका का रूस पर किया गया उसका रिएक्शन हुआ रूस द्वारा। तो रूस द्वारा रिएक्शन क्या किया कि वो रूस ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से अपना समर्थन वापस ले लिया। अब आप सोच रहे हैं तो वापस ले लिया तो क्या हो गया, याद रखेंगे जितने भी स्पेस एजेंसी हैं सभी के द्वारा ये मैनेज किया जाता है, किसी एक कंट्री के द्वारा पॉसिबल नहीं है। तो अलग-अलग कंट्री के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंट्री का हटना मतलब यहाँ पे मिस मैनेजमेंट होने के बहुत बड़े यहाँ पे चांसेस हैं। तो देखते हैं क्या होगा अगर रूस जो है अपना नाम जो है वापस ले लिया, समर्थन वापस ले लिया, तो क्या बड़ी-बड़ी बातें हो जाएंगी, याद रखेंगे। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा एक बहुत बड़ा न्यूज़ है। देखिए सभी कंट्री की एक विशेष भूमिका होती है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के रखरखाव में एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। कोई भी एक कंट्री इसे पूरी तरह से मैनेज नहीं कर सकता। जितने भी एस्ट्रोनॉट होते हैं और पृथ्वी और आईएसएस तक पहुंचाने में क्या करता है, हेल्प करता है। पृथ्वी से आईएसएस जा सकते हैं, ठीक है। और जैसे कल्पना चावला भी गई हुई थी, राकेश शर्मा भी गए हुए थे, ये बातें याद रखनी है, ठीक है। वो स्पेस स्टेशन के कारण वहाँ पे ऐसा पॉसिबल हुआ था, ठीक है। रूस द्वारा समर्थन वापस लेने पे क्या हो सकता है, या तो ये ज़मीन पे गिर सकता है या अंतरिक्ष में ही कोलैप्स हो सकता है। यदि ज़मीन पे गिरे तो याद रखेंगे रशिया पर नहीं गिरेगा। तो गिरेगा तो कहाँ गिरेगा, जितने भी इक्वेटर के पास-पास वाले जितने भी कंट्री है वहाँ पे ये गिरने का पूरा डर है और इसके कारण भारी मात्रा में जनधन की हानि हो सकती है, ठीक है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में याद रखेंगे कि ये इंटरनेशनल लेवल पे सबसे कॉम्प्लेक्स टाइप का वैज्ञानिक और इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट है जो मानव द्वारा अंतरिक्ष में शुरू की गई सबसे बड़ी स्ट्रक्चर या संरचना है, जिसमें कि हम देखते हैं सैटेलाइट जब हम लॉन्च करते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी हम जो है रीस्टार्ट करते हैं या स्टार्ट करते हैं, लैब है, ठीक है, खगोलीय पर्यावरण भूवैज्ञानिक अनुसंधान है, तो सभी चीज़ों में आईएसएस की बड़ी भूमिका होती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखते हैं कि जब हम देखते हैं कि जब एक्सटर्नल स्पेस में एक बार हमने आईएसएस का जो है वहाँ पे लॉन्च कर दिया था, तो ये पूरा इंटरनेशनल लेवल पे स्पेस रिसर्च में एक बहुत बड़ा मील का पत्थर था, ठीक है। स्पेस स्टेशन को 400 किलोमीटर की हाइट पर रखा जाता है, जिसमें कि 28,000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, है ना, यानी हर 90 मिनट में ग्लोब का ये चक्कर लगाता है, ठीक है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है, जो शुक्र ग्रह है उसी के समान रात को दिखता है। अगर आपको टाइमिंग पता हो, डेली तो नहीं होगा, लेकिन याद रखेंगे अगर आपको ये टाइमिंग पता हो तो याद रखेंगे कि आपके एरिया में ये विजिबल हो सकता है, वो भी नेकेड आई से, कोई दूरबीन की जरूरत नहीं है, चमकीला शुक्र की तरह से दिखेगा, ठीक है। अगर ये हट गया है तो याद रखेंगे अब इसका काम कौन करेगा, तो कर सकता है जिसमें कि स्पेस एक्स का जो ड्रैगन है वो इसकी जगह ले सकता है, ठीक है, क्योंकि ये प्राइवेट सेक्टर में स्टार्ट किया गया पहला ऐसा आ, कहना चाहिए स्पेस में स्पेस टूरिज्म वो स्टार्ट किया गया था, तो उनके पास ये टेक्नोलॉजी है, ठीक है, याद रखेंगे। अब ये जो जितने भी प्रोजेक्ट हैं, संचालन सीमा 2020 थी, उसे नासा के द्वारा 2024 तक एक्सटेंशन किया गया है, ठीक है, ये बातें याद रखनी है।
इसके बाद एनर्जी से रिलेटेड कुछ बातें और हैं कि भारत में सौर क्षमता वृद्धि, सौर क्षमता क्यों किया जा रहा है, क्योंकि ये रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी अक्षय ऊर्जा है, जिसमें कि क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी भी उसे कहते हैं, वो कभी खत्म नहीं होगा। ठीक है, तो भारत में क्या है, ये सोलर एनर्जी जो है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट के तौर पे आगे बढ़ रहा है और हमारे रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। तो यहाँ पे देखते हैं कि 2021 में भारत में अपनी जो, आ, संचयी स्थापित क्षमता यानी स्टोरेज जो है वो देखते हैं कि 10 गीगावाट सौर ऊर्जा की वह वृद्धि कर दी है। अभी फरवरी 2022 तक की स्थिति में 50 गीगावाट जो है हम क्या है, इस प्रकार हमारा आ, संचयी स्थापन मतलब किया जा चुका है, मतलब हम स्टोरेज कर सकते हैं उतना, इतनी कैपेसिटी बढ़ गई है। इस 50 गीगावाट स्टोरेज में 42 gigawatt ground mounted solar photovoltaic, 6.48 gigawatt rooftop solar, मतलब इसका जो है कंट्रीब्यूशन कम है, याद रखेंगे इसको जो है और ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत है। तथा 1.48 गीगा सोलर, गीगावाट सोलर पीवी से ये क्या है प्राप्त होती है। तो ओवरऑल याद रखेंगे कि 50 गीगावाट इंपॉर्टेंट है, जो बहुत बड़ा हम जो है एक अचीवमेंट कह सकते हैं, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा वृद्धि की हुई है। आपको एग्जाम में जो बार बार पूछा जा सकता है और इस बार पूछा गया है, 2030 तक हम अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी जो है ये क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी कितना 500 गीगावाट तक हम ऑलरेडी हम टारगेट रखे हुए हैं, जिसमें कि सोलर एनर्जी का 300 गीगावाट है। तो अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि रिन्यूएबल एनर्जी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किस एनर्जी का है, तो क्या लिखेंगे आप, सोलर एनर्जी को लिखेंगे। विंड एनर्जी का भी काफ़ी कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं 500 गीगावाट टारगेट रखा गया 2030 तक, जिसमें कि 300 गीगावाट तो अकेला सोलर एनर्जी से, तो आंसर तो यही होना चाहिए। और सौर ऊर्जा क्षमता वृद्धि में भारत का किस, किस, कौन सा स्थान है, पांचवां स्थान है। ठीक है, ग्लोबल सिनेरियो में देखते हैं तो हमारा कंट्रीब्यूशन ओनली 6.5% है। ठीक है, और अगर यहाँ पे देखना चाहें तो ये बहुत छोटा पॉइंट है, क्योंकि 6% 7%, जबकि पूरी दुनिया बहुत आगे बढ़ रही है, तो हमको सोलर एनर्जी के इसलिए बड़े फोरकास्ट, बड़े लक्ष्य निर्धारित करने की जरूरत हमको पड़ी है। आगे देखते हैं हम अगले पॉइंट में कि दुनिया की सबसे उन्नत तकनीक ग्रीन हाइड्रोजन आधारित क्या है, fuel cell electric vehicle FCEV Toyota Mirai जो है लॉन्च किया गया। किनके द्वारा लॉन्च किया गया, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर मिस्टर, अ, नितिन गडकरी के द्वारा ये क्या है लॉन्च किया गया है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट, इसे क्यों पढ़ रहे हैं याद रखेंगे। भारत क्या रखा है 2047 तक क्या भारत को क्लीन एनर्जी यानी ऊर्जा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने का टारगेट रखा है। ठीक है, जिसमें कि ये बड़ा योगदान देने वाला है, क्योंकि ये सबसे बेस्ट, सर्वश्रेष्ठ जीरो एमिशन वाला, बेस्ट जीरो एमिशन वाला ये, अ, टेक्नोलॉजी है। हाइड्रोजन को फ्यूचर का एनर्जी भी कहते हैं, भविष्य की ऊर्जा किसे, भविष्य का जो ईंधन या फ्यूचर फ्यूल किसे कहते हैं, हाइड्रोजन एनर्जी को कहते हैं। ये इसका स्टैटिक पॉइंट है, याद रखेंगे। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं, FCEV fuel cell electric vehicle zero emission, zero उत्सर्जन के सबसे अच्छे सॉल्यूशन में से एक है। यहाँ पे याद रखेंगे बायोमास बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, उसे ग्रीन हाइड्रोजन हम प्राप्त कर सकते हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं। और Bharat E V thirty at the rate thirty का जो है सपोर्ट करता है, यानी कि 2030 तक 30% जो व्हीकल्स होंगे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगे। इसी कारण गवर्नमेंट के द्वारा सब्सिडी दी जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा ई व्हीकल्स यूज़ करो ताकि आपको आ, मतलब कार्बन एमिशन जो है कम हो सके और भारत सरकार को या जो है Environmental फ्रेंडली हो सके। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखेंगे कि 2030 तक 30% इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री का टारगेट रखा गया है। और यहाँ पे याद रखेंगे भारत के द्वारा ग्लासगो के कोप 26 में जलवायु परिवर्तन हेतु पांच जो पंचामृत तत्वों की जो वकालत की थी, उनका एडवोकेसी किया था, उसमें क्या है, अक्षय ऊर्जा के माध्यम से भारत की ऊर्जा जरूरतों का 50% कवर किया जाना है। ठीक है, 2030 तक हम क्या करेंगे, कार्बन एमिशन को 1 बिलियन टन तक कम करेंगे और 2070 तक हम शुद्ध शून्य उत्सर्जन, ठीक है, नेट जीरो एमिशन जो है हम टारगेट को अचीव करेंगे। ये तीनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी प्रकार के क्वेश्चंस आजकल पीएससी में पूछे जा रहे हैं, तो ये पॉइंट जो है आपको बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं हम कुछ और पॉइंट्स को। तो यहाँ पे देखिए, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा deep ocean mission DOM launch किया गया। तो डीप ओशन मिशन क्यों इंपॉर्टेंट है? डीप ओशन मतलब ओशन क्या है, पृथ्वी में अगर देखते हैं इस अर्थ में कितना परसेंट जो है वाटर है, तो 71% वाटर है, 29% क्या है आपका जो है वो लैंड है। तो हम क्या देखते हैं कि ओवरऑल इस ओशन का 95% जो है अभी भी अनडिस्कवर है, अभी उस पर कुछ भी ऐसा काम नहीं किया, केवल 5% पर ही रिसर्च किया गया है। तो ओशन जो है वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं, तो उसी को टारगेट करते हुए ये डीप ओशन मिशन जो है स्टार्ट किया गया है कि यहाँ पे देखते हैं कि ब्लू इकोनॉमी, ब्लू इकोनॉमी जो है यानी कि वो समुद्री इकोनॉमी की बात की जा रही है, जिसमें कि एक आर्थिक विकास भी हो, बेहतर आजीविका भी हो, रोजगार एवं स्वस्थ स्वस्थ महासागरी पारिस्थितिक तंत्र के लिए समुद्री संसाधनों का सतत उपयोग। कहा जा रहा है कि जितने भी जो है ओशन में रिसोर्सेस हैं उसका सस्टेनेबल यूसेज, मतलब सस्टेनेबल यूसेज समझते हैं कि उसको बिना डैमेज किए हुए उससे फायदा लेना और वो एज इट इज रहे भी उससे हमको फायदा भी मिले। ठीक है, क्योंकि हमको यहाँ पे टारगेट किया गया कि 95% हिस्सा जो है अभी तक रिसर्च नहीं किया गया है। और हम जो है इंडिया का जो प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा जो विजन है, India's vision of new India by 2030, उसमें जो 10 इंपॉर्टेंट डायमेंशन है उसमें ब्ली, ब्लू इकोनॉमी भी एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन है, याद रखेंगे।
है ना। यहाँ ऐसा करने वाला भारत जो है छठा देश होगा। इसके पहले दूसरे कंट्रीज के द्वारा ये डीप ओशन मिशन इस प्रकार के ऑलरेडी रिलीज किए जा चुके हैं, ठीक है। पहले हम क्या देखते हैं कि यहाँ पे इस मिशन के द्वारा हम इस प्रकार का जो सबमरीन नीचे भेजेंगे और सबमरीन में क्या होगा, सेंसर्स लगे होंगे, इस प्रकार के इंस्ट्रूमेंट लगे होंगे, है ना, जो आपको यहाँ पे डीप ओशन में करीब छः हज-, छः हज़ार मीटर लिखा हुआ है, छः किलोमीटर तक समुद्र के अंदर जाकर हम डिफरेंट टाइप के रिसोर्सेज का हम स्टडी करेंगे, वहाँ से चीज़ों को भविष्य में एक्सट्रैक्ट भी करेंगे, निष्कर्षण भी करेंगे और उसका यूज़ भी करेंगे, क्योंकि याद रखेंगे केवल पाँच परसेंट अभी तक जो है केवल हम उसको रिसर्च कर पाए हैं, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट अनटच्ड है। तो सोचिए कि फ्यूचर में कुछ ऐसे रिसोर्सेज मिल सकते हैं जो रिवॉल्यूशनरी हो, नई क्रांति लेकर आ सकती है। क्लियर हो गया? आगे देखें तो ये है आज के सेशन का सबसे लास्ट पॉइंट। तो यहाँ पे देखते क्या है कि भारत की जो है आर्कटिक नीति, आर्कटिक नीति का मतलब आर्कटिक क्षेत्र में क्या आता है, केवल आर देखो ये अर्थ है, अर्थ में यहाँ पे देखते हैं ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, बीच का इक्वेटर है, तो यहाँ पे क्या है, ये आर्कटिक है, इधर अंटार्कटिक है, ठीक है। क्या है ये नॉर्दर्न पोल है जहाँ पे हम शामिल क्या कर करते हैं, आर्कटिक ओशन को शामिल करते हैं, ठीक है। उसके आसपास का जो है जितना भी ओशन है, अलास्का रीजन जो यूएसए में है, है ना, कनाट, Canada, Finland, Greenland, Denmark, Iceland, Norway, रूस और स्वीडन को शामिल किया जाता है कंप्लीट आर्कटिक में। अब ये आर्कटिक को क्यों पढ़ रहे हैं हमको समझना है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि दो हज़ार पचास तक, दो हज़ार पचास तक आर्कटिक क्षेत्र में क्या है, बर्फ से क्या हो जाएगा, मुक्त हो जाएगा, मतलब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा तो वो एरिया क्या है, नेविगेशन पॉइंट ऑफ व्यू से या दूसरे रिसोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो वहाँ पे जितने भी नेचुरल रिसोर्स का क्या है हम वहाँ पे यूज़ कर सकेंगे, जिसके कारण कंट्री को फायदा होगा। भारत आर्कटिक परिषद में पर्यवेक्षक का दर्जा रखने वाले तेरह देशों में से एक देश है। यहाँ पे देख रहे हैं जो मैंने बताया वो रीजंस ये कवर किया हुआ। याद रखेंगे ये सर्कल है, आर्कटिक सर्कल है, ये अर्थ नहीं है, आर्कटिक सर्कल है। यहाँ पे देख रहे हैं जो चीज़ें कवर की गई हैं, सभी को क्लियर हुआ। जिसके जो भारत जो डीप ओशन मिशन है पहली बार लॉन्च किया है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखेंगे, क्योंकि हमको दो हज़ार पचास के बाद जहाँ पे नेचुरल रिसोर्स को यूज़ करना है तो उसके लिए अभी से प्लानिंग की गई है, ठीक है, ताकि हमको फ़ायदा हो सके। इसमें छः पिलर्स हैं जिसमें कि हम research development, science and research करेंगे, Environmental पॉइंट ऑफ व्यू से रिसर्च करेंगे, पर्यावरण संरक्षण भी होगा, मानव और आर्थिक और मानव विकास भी होगा, परिवहन कनेक्टिविटी होगी, शासन और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग भी होगा, राष्ट्रीय क्षमता निर्माण भी होगा। यानी कि ये सभी पॉइंट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि पहली बार लॉन्च किया गया है। थोड़ा लेंदी लेंदी पॉइंट जरूर था, लेकिन ये सभी पॉइंट्स हम पहले भी ये समझ रखे थे कि हमको बाकी से बेहतर अप्रोच के साथ हमको सभी पॉइंट्स को कवर करना है ताकि हम स्कोर करने में सबसे टॉप परफॉर्मर हो सकें। तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट सेशन में कुछ और महत्वपूर्ण बातों के साथ मिलेंगे पूरे वीक के सभी महत्वपूर्ण current affairs को लेकर, जिसमें कि साइंस टेक और Environment का पार्ट कवर होगा और सेम अप्रोच रहेगा डायनेमिक प्लस स्टैटिक नेचर का। आज के सेशन में किसी प्रकार का कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। Thank you so much, have a nice day.